क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर, गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन शांडिल्य प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का kundli darshan के आज के राशिफल विशेषांक कार्यक्रम में स्वागत करते हैं। और आज इस कार्यक्रम में बात करेंगे 10 जून 2018 के राशि फल के बारे में। जी हाँ, इस कार्यक्रम में जानेंगे कि कैसा गुजरेगा आपका आज का रविवार का दिन। क्या कहते हैं सितारे आपकी राशि को लेकर, क्या है ग्रहों और नक्षत्रों के इशारे, क्या कुछ हो सकता है आज के दिन आपके साथ। जीवन साथी या मित्रों से बनेगी आपकी बात, या फिर सारा दिन आपसी कलह कलेश में बह जाएंगे आपके जज्बात। नौकरी व्यापार में कैसे करें आज उचित समय की पहचान, मुनाफे से होगी दिन की शुरुआत या फिर हो जाएगा कोई बहुत बड़ा नुकसान। मेष राशि से लेकर मीन राशि वालों को आज क्या हो सकती है समस्या और क्या हो इसका उचित राशि अनुसार घरेलू समाधान, इन्हीं बातों पर करेंगे आज चर्चा। लेकिन आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग से। आज 10 जून 2018 के दिन जो पंचांग बनता है वो इस प्रकार से है। विक्रम संवत 2075 चल रहा है, ज्येष्ठ मास, कृष्ण पक्ष, एकादशी तिथि है, अश्वनी नक्षत्र लगा हुआ है और रविवार का दिन है तथा आज के दिन शोभन योग भी लगा हुआ है। और आज के दिन राहु काल शाम के चार बजकर तीस मिनट से शाम के छह बजे तक रहने वाला है। और राहु काल में किसी भी शुभ कार्य या नए कार्य को नहीं करना चाहिए ज्योतिष शास्त्र के मान्यताओं के अनुसार। तथा आज के दिन शोभन योग के कारण कुछ राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। तो आइए शुरुआत करें सबसे पहले मेष राशि से।
मेष राशि वाले, आज का दिन आपके लिए खास रहेगा। आज परेशानियों से निपटने के लिए नए सिरे से शुरुआत करेंगे। परिवार वालों का पूरा सहयोग मिलेगा। दोस्तों के साथ कुछ टाइम स्पेंड करने से आपकी परेशानियों का हल निकलेगा। आज आपका मन नया वाहन खरीदने का कर सकता है। साथ ही पैसे और सेविंग करने से आप निश्चित रूप से अगर कुछ बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच रहे हैं तो अपने से बड़ों का सलाह अवश्य ले लें। इस राशि के जो लोग नौकरी करते हैं, आज उनका मन जॉब स्विच करने का कर सकता है। लवमेट आज लॉन्ग ड्राइव पर जाने का प्लान करेंगे। उपाय, गणेश जी को मोदक का भोग लगाने से आपकी सारी परेशानियों का हल निकल जाएगा। तो आइए बात करते हैं अब वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वाले, आज का दिन यात्रा में आपका बीतने का योग दिख रहा है। आपकी यात्रा ऑफिस के काम से रिलेटेड हो सकती है। यात्रा के दौरान किसी दूर के रिश्तेदार से आपकी मुलाकात होगी, जिससे आपका मन प्रसन्न हो जाएगा। इस राशि के इंजीनियर्स के लिए आज का दिन फायदेमंद रहेगा। किसी कंपनी के जॉब के ईमेल आपको आ सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा और कंपटीशन एग्जाम से रिलेटेड कोई शुभ समाचार आपको प्राप्त हो सकता है। प्रेमी प्रसंग के लिए आज का दिन बढ़िया है। साथ में कुछ टाइम स्पेंड आप लोग कर सकते हैं। उपाय आपके लिए जो बेहतर है, शंकर जी को जल अर्पित करने से आपको नौकरी प्राप्ति में सफलता मिलेगी। अब आइए बात करते हैं मिथुन राशि वाले। मिथुन राशि वाले, आज आपके रुके हुए काम पूरे होंगे। सामाजिक कामों के लिए लोगों से मुलाकात हो सकती है। साथ ही प्रतियोगिता जैसी स्थिति भी आज बन सकती है। कुछ नए लोग आपसे जुड़ना चाहेंगे। आज आप बोलने के बजाय सुनने पर ज्यादा ध्यान दें। इससे आपको कोई जरूरी बातें पता चल सकती है। इस राशि के जो लोग कवि हैं, आज उनकी किसी पुरानी कविता की तारीफ हो सकती है, जिससे आपका मन खुशनुमा रहेगा। साथ ही आज आपका खर्च बढ़ेगा। ना चाहते हुए भी किसी को पैसा देना पड़ सकता है। उपाय आपके लिए जो सर्वोत्तम है, अत्यंत ही उत्तम है, शिवलिंग पर जल अर्पित करने से आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। अब आइए बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वाले, आज का दिन आपका अच्छा रहेगा। इस राशि के जो लोग बिजनेस करते हैं, आज इन्हें धन लाभ होने के आसार नजर आ रहे हैं। आज किसी मल्टीनेशनल कंपनी से आपकी कोई डील फाइनल हो सकती है, जिससे घर में छोटी सी छोटी कोई ना कोई शुभ योग या कोई छोटा अवसर आप अगर पार्टी के लिए ढूंढ रहे हैं तो आज आप पार्टी कर सकते हैं। आज जो भी काम आप कई दिनों से टाल रहे थे आज आप निपटा लेंगे। कुछ खास लोग मददगार साबित होंगे। इस राशि के स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है। जॉब चेंज करने के साथ ही इनकम बढ़ाने के लिए भी विचार कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। तुलसी के सामने दीपक जलाने से आपके धन में वृद्धि होगी। यही आज के लिए आपका उपाय है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वाले, आज आपका दिन व्यस्तता से भरा रहेगा। आज बिजनेस के मामले में कुछ खास बदलाव कर सकते हैं, लेकिन बदलाव करने से पहले किसी अनुभवी की सलाह अवश्य लें। साथ ही छोटे-मोटे सौदे के लिए आप आज अगर कोई विचार विमर्श बनाते हैं, प्लान करते हैं तो फायदे का सौदा हो सकता है। पारिवारिक मामलों में आज थोड़ी बहुत नोक-झोंक हो सकती है। किसी के साथ अनबन के भी योग दिख रहे हैं। दोस्तों के साथ मूवी देखने का प्लान आज बना सकते हैं। साथ ही लंच के लिए किसी अच्छे रेस्टोरेंट में भी आज आप जा सकते हैं। आज अचानक से आपके घर पर कोई करीबी रिश्तेदार आ सकता है, जिससे घर का माहौल खुशनुमा बना रहेगा। आपके लिए जो उपाय है, भगवान सूर्य नारायण को जल अर्पित करने से आपके पारिवारिक रिश्ते मजबूत होंगे। अब आइए बात करते हैं कन्या राशि वाले। कन्या राशि वाले, आज आपकी किस्मत आप पर मेहरबान रहेगी। आज जिस भी काम को आप करना चाहेंगे वह निश्चित ही पूरा होगा। आज आप अपने ताकत और प्रतिष्ठा से पहचाने जाएंगे। आज आप किसी समारोह में जाने की योजना बना सकते हैं। आज आपकी ईमानदारी से प्रभावित जीवन साथी से आपको बहुत सारा प्यार मिलने वाला है। इस राशि के लोग आज कुछ परेशानियों से डटकर मुकाबला करते हैं तो तरक्की के सारे दरवाजे खुले अपने आप नजर आएंगे। साथ ही आज जीवन साथी को कहीं बाहर घूमने के लिए आप लेकर जा सकते हैं, जिससे आपके रिश्ते मजबूत होंगे। उपाय आपके लिए भगवान श्री गणेश को बूंदी के लड्डू का भोग लगाने से आपकी तरक्की निश्चित ही पक्की है। अब आइए बात करते हैं तुला राशि वाले। तुला राशि वाले, आज आपका दिन खुशियों से भरा रहने वाला है। आज आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है।
आज आपके पारिवारिक जीवन में भी खुशियों का माहौल बना रहेगा। किसी प्रिय मित्र से मिलने का योग बन सकता है। साथ ही जिन लोगों से आपकी अनबन पहले से हुई है, उनसे बात करने का आज आपके लिए अच्छा दिन है। आज आपको नए स्रोतों से धन की प्राप्ति हो सकती है। आज आपका प्रेम प्रसंग के प्रति झुकाव अन्य दिनों की अपेक्षा अधिक रहेगा। अगर आज आप अपने बड़े भाई का पैर छूकर आशीर्वाद लेने के बाद किसी नए कार्य की शुरुआत करते हैं तो निश्चित ही आपको सफलता की प्राप्ति होगी और यही आज आपके लिए उपाय भी है। अब आइए बात करते हैं वृश्चिक राशि वाले। वृश्चिक राशि वाले, आज आपके मन में नए नए विचार आएंगे। आने वाले कुछ दिनों में बड़े काम की योजना बना सकते हैं। साथ ही किसी खास काम के लिए सोचने समझने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। संभल कर रहें, कोई मौका हाथ से ना निकल जाए। इस राशि के छात्र के लिए आज का दिन अन्य दिनों की अपेक्षा अच्छा रहने वाला है। आज आपका पढ़ाई लिखाई पर ध्यान केंद्रित रहेगा। अगर आप किसी फॉर्म को भरने की सोच रहे हैं तो तुरंत भर दें। कारोबारियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। आज आपको सेहत के प्रति ध्यान रखने की आवश्यकता है। उपाय, मंदिर में माथा टेकने से आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अब आइए बात करते हैं धनु राशि वाले। धनु राशि वाले, आज आपका दिन सामान्य रहेगा। इस राशि के स्टूडेंट्स को आज पढ़ाई के सिलसिले में कहीं बाहर जाना पड़ सकता है। मन प्रसन्न रहेगा। पारिवारिक वातावरण सुखमय रहेगा। बच्चों के साथ टाइम व्यतीत कर सकते हैं। साथ ही पार्क में भी जा सकते हैं। आज आप अपने प्यार का इजहार करेंगे। साथ के कुछ लोगों की मदद भी मिलने के योग दिख रहे हैं। आपसी तालमेल बढ़ सकता है। आज किसी पर आंख बंद करके भरोसा न करें। साथ ही किसी के बारे में गलत सोच ना रखें। हो सकता है वह व्यक्ति भविष्य में आपके लिए कारगर साबित हो सकता है। उपाय, केसर का तिलक लगाने से आपका मन शांत रहेगा। अब बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वाले, आज का आपका दिन पहले के अपेक्षा काफी अच्छा रहने वाला है। आज आप जो भी चाहेंगे वो सारे काम आपके मन के मुताबिक पूरे होंगे। नौकरी पेशा वाले लोगों के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहेगा। कोई भी बड़ा कार्य करने से पहले अपने बड़ों की राय लेना ना भूलें। इस राशि के अविवाहितों को आज शादी का ऑफर भी आ सकता है। महंगी खरीदारी भी हो सकती है। एक से ज्यादा काम एक साथ करने की कोशिश करने से खुद ही परेशान हो सकते हैं। आज आप रिश्तेदारों से दूरी बनाकर रखें।
उनकी गलत नसीहत आपको अपनी तरक्की के मार्ग से विचलित कर सकता है। उपाय, तिल के लड्डू बनाकर बहते जल में प्रवाहित करने से आपकी परेशानी कम होगी। अब आइए बात करते हैं कुंभ राशि वाले। कुंभ राशि वाले, आज आपका दिन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। इस राशि के लोग आज किसी बड़ी योजना को शुरू कर सकते हैं, जिससे फायदा उन्हें आगे चलकर जरूर मिलेगा। आज आपकी आर्थिक स्थिति पहले की अपेक्षा अधिक मजबूत रहेगी। आज आप नए वस्त्रों पर धन खर्च कर सकते हैं। किसी अजनबी की वजह से आज आपका मूड खराब होगा, जिसकी वजह से आप तनावग्रस्त भी रह सकते हैं। और आज आप अपने जीवन साथी को मनाने के लिए कहीं घूमने के लिए जा सकते हैं। आज आप घर से बाहर निकलने से पहले हनुमान जी का पूजा करना ना भूलें। कारोबार में आज आपको उम्मीद के मुताबिक ज्यादा लाभ की प्राप्ति होगी। अब आइए बात करते हैं मीन राशि वाले। मीन राशि वाले लोगों के लिए आज का दिन फायदेमंद रहेगा। आज आपके रुके हुए कामों में आपके मित्र आपकी मदद करेंगे। आज आपके दुश्मन आपसे दूरियां बनाए रहेंगे। आज पैसे के मामले में आप उधार के देन लेन से बचें। आज आपके रुके हुए पैसे वापस मिल सकते हैं। इस राशि के छात्र किसी से बहस ना करें, बेहतर होगा पढ़ाई के प्रति अपना रुझान बनाए रखें। आपकी तीव्र बुद्धि के कारण आज आपको पुरस्कार मिलने के योग नजर आ रहे हैं। आज आप अपनी सेहत के प्रति सावधान रहें, साथ ही साथ खान पान पर भी ध्यान रखने की जरूरत है। गायत्री मंत्र का जाप करने से पढ़ाई में एकाग्रता बनी रहेगी। तो दर्शकों, इस प्रकार से आप देख सकते हैं आप सभी राशि वालों के लिए ये राशिफल आपको अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। और ज्योतिष एवं धर्म के अनेक रहस्यपूर्ण बातों को जानने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे देखें, लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करके सब्सक्राइब करें। और हमारे आने वाले वीडियो को सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके सूचना, उसके लिए नोटिफिकेशन के लिए बेल का ऑप्शन होगा, उसे भी क्लिक कर दें, जिससे आपको सूचना प्राप्त हो जाए। फिर मिलेंगे अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।